सो आज जय हिंद दोस्तों, INTEGRATION देखेंगे डिफरेंशिएशन के बाद। This is the second tool, it's very important tool. इसके अंदर हम देखेंगे कि INTEGRATION के डिफरेंट डिफरेंट वेज क्या होते हैं, कैसे हम INTEGRATION किसी डेरिवेशन में, किसी क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं। एक इसका सिंपल सा एग्जांपल ये है कि ये कोई कर्व है। कर्व को जनरली हम एफ ऑफ एक्स इस टर्म से दिखाते हैं। ये कर्व कुछ भी हो सकता है, y is equals to x square, y is equals to cos x, tan x, कोई भी अलजेब्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक, एक्सपोनेंशियल, लॉगरिथमिक, कोई भी फंक्शन हो सकता है। तो ये मान लेते हैं कोई कर्व है, उसके अंदर ये एरिया कितना है, इसका जो नीचे एरिया अंडर द कर्व जिसे कहते हैं, एरिया अंडर द कर्व मतलब ये कर्व के नीचे कितना एरिया है वो अगर हमें फाइंड आउट करना है तो हम क्या कर सकते हैं। बेसिकली क्या रास्ते हमारे पास हैं। एक तो ये जनरल कोई शेप नहीं है, जैसे कि स्क्वायर, सर्कल, ट्रायंगल होता तो हम सीधा बोलते ए इंटू बी करो, पाई आर स्क्वायर करो, half into B into H करो। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमें, फिर हम कहेंगे कि एक छोटे छोटे ब्लॉक ऐड करते चलो, ये ब्लॉक ऐड करो, ये ब्लॉक ऐड करो, ऐसे छोटे छोटे ब्लॉक्स हम ऐड करते चलेंगे तो इसका एरिया हमें मिल जाएगा। लेकिन फिजिकली इतना पॉसिबल है क्या, फिजिबल है क्या फिजिकली इतना ये इसे ऐड करते चलना, हमारे पास इतना वक्त होता है क्या, कोई छोटे कर्व का एरिया हम निकालते बैठे? तो हमने कहा नहीं। तो इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो हमने कहा इसको ऐड तुम नहीं कर सकते, इसके छोटे छोटे अगर ऐसे पीसेस लेते हो, तुम इसे कहते हो कि ये रेक्टेंगल है और इसकी हाइट और विड्थ तुम देखो और वो छोटे छोटे एरिया ऐड करो तो फिजिबल नहीं होगा। समेशन, समेशन से भी काम नहीं चलेगा। तो हमने कहा इसके लिए एक स्मार्ट तरीका हमारे पास है जिसका नाम है INTEGRATION। INTEGRATION का ये सिंबल होता है, उसके कुछ मेथड्स, रूल्स, रेगुलेशन होते हैं जिसके कारण हम इसका एरिया अंडर द कर्व कितना है बिना कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहनत किए, ऐसे कोई बॉक्स किए, हम वो निकाल सकते हैं। हमें वही देखना है कि इसका INTEGRATION करने का तरीका क्या है। तो हमें मेहनत बचानी है एडिशन की, वो जो हेक्टिक चीज़ थी उसको हटा के हमने एक स्मार्ट इंटेलिजेंट टूल यूज़ करना है जिसका नाम है INTEGRATION। ठीक है, तो ये बाकी की चीज़ें हो गई। यहाँ पे हम देखते हैं कि INTEGRATION हमें अभी बेसिकली कैसे यूज़ करना है। पहले हमने डिफरेंशिएशन में देखा था कि हमारे पास इक्वेशन होते हैं मैथ्स में, उसी को इंटीग्रेट करना है। किस प्रकार के इक्वेशन होते हैं, algebraic, trigonometric, exponential, invert trigonometric and logarithmic equations होते हैं या फंक्शंस जिसे हम कहते हैं। ठीक है, इस फंक्शन से ही इक्वेशन बनता है। तो एक चीज़ हम गौर करते हैं कि लेट्स से कि मुझे टू एक्स ऐसा कोई दिया है, एक इक्वेशन दिया है टू एक्स। ऑब्वियसली ये कौन से टाइप का इक्वेशन है, अलजेब्रिक। नॉट नेसेसरी तुम्हें आइडेंटिफाई होना चाहिए सर हमें कैसा पता चलेगा कि कौन से टाइप का इक्वेशन है। जैसे कि यहाँ पे टू एक्स लिखा है ना, एक्स के टर्म में है, it's algebraic equation. Sine cos लिखा होता तो हम लिखते कि ये trigonometric, e to the power something हम कहते हैं एक्सपोनेंशियल। खैर उसकी ज़रूरत भी नहीं है ज़्यादा। मैं कह रहा था कि टू एक्स को इंटीग्रेट हमें करना है, तो इसका मतलब क्या है, इसके लिए क्या रूल्स रेगुलेशन हो गए। जैसे कि मैं कहूँ कि एक्स स्क्वायर को पहले तो मुझे डिफ्रेंशिएट करके दिखाओ। लेट्स से कि एक्स स्क्वायर को मुझे डिफ्रेंशिएट करना है, हमने अभी देखा एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो टू एक्स मिलता है। X to the power n type का इंटीग्रे डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, n x to the power n minus one.
तो ये डिफरेंशिएशन हो गया, जिसका दूसरा नाम डेरिवेशन भी होता है। Differentiation, rate of change, derivative, बहुत सारे नाम है डिफरेंशिएशन के। तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन आया भाई टू एक्स, ठीक है। अभी क्या कनेक्शन है सर, आप INTEGRATION बता रहे हो और डिफरेंशिएशन का क्यों बता रहे हो आपने? देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन आया टू एक्स, बराबर। अगर मैं टू एक्स को इंटीग्रेट करता हूँ, मैं सिखाऊँगा कैसे करना है इंटीग्रेट, तो मुझे आंसर मिलता है एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट किया, मुझे मिला टू एक्स। देखा हमने, टू की पावर इधर आ जाएगी, टू माइनस वन करेंगे तो आ गया टू एक्स। अगर टू एक्स को इंटीग्रेट करते हैं तो मुझे मिल जाता है एक्स स्क्वायर। इसका मतलब है कुछ ना कुछ रिलेशन INTEGRATION और डेरिवेशन या डिफरेंशिएशन के बीच में है। INTEGRATION मतलब चीज़ों को तोड़ना, INTEGRATION मतलब चीज़ों को जोड़ना, सॉरी चीज़ों को जोड़ा कैसे, मतलब क्या है, इसकी पावर इंक्रीज होगी, यहाँ पे एक्स की पावर वन थी, यहाँ पे एक्स की पावर क्या है टू है, कांस्टेंट का कोई ज़्यादा मतलब नहीं। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है, एक्स स्क्वायर था उसकी पावर कम होनी चाहिए क्योंकि हम चीज़ों को तोड़ रहे हैं। रफ सेंस में मैंने स्टार्टिंग में बोला था डिफरेंशिएशन मतलब चीज़ों को तोड़ना। यहाँ पे इक्वेशन टूट गया, देखो इसकी पावर टू थी, इसकी पावर क्या हो गई, वन हो गई, ठीक है। तो पहले डिफरेंशिएशन और INTEGRATION अलग-अलग हमने डिस्कवर किए थे, बाद में पता चला यार इसका तो सेम एप्लीकेशन, एक का मतलब है चीज़ों को जोड़ना, एक का मतलब है चीज़ों को तोड़ना। खैर हम आगे बढ़ते हैं, अभी हमें उसके स्टेप्स देखने हैं और INTEGRATION कैसे करते हैं वो देखना है। तो उसके पहले हमें जानने, जानकारी होनी चाहिए कि INTEGRATION रिप्रेजेंट कैसे करते हैं भाई। अगर कोई कहेगा कि y is equal to two x ये इक्वेशन है, इसको इंटीग्रेट करो, तो पहले कुछ रिप्रेजेंट तो करोगे ना, इसको इंटीग्रेट के फॉर्म में लिख के सामने तो तुम प्रेजेंट करोगे। तो अगर इसको मुझे इंटीग्रेट करना है y is equal to two x को, तो हम इसको पहले INTEGRATION का साइन दे देंगे, आगे लिखेंगे टू एक्स जिसको हमें इंटीग्रेट करना है और जिसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है उसको कहते हैं integrand, that is d x. अब ये डी एक्स होता क्या है, डी एक्स हमें इंफॉर्मेशन देगा। अगर यहाँ पे डी एक्स लिखा है मतलब यहाँ पे उसके पहले जो भी कोई इक्वेशन है, यहाँ पे तो सिंपल इक्वेशन है टू एक्स, तो ये जो डी एक्स है ये रिप्रेजेंट करेगा कि एक्स की टर्म को तुम्हें इंटीग्रेट करना है। मतलब यहाँ पे अगर मैं कोई और एक इक्वेशन तुम्हारे सामने लिखूँ, कोई इक्वेशन मैं लिखता हूँ, पेन काफ़ी बड़ा हो गया, इसको छोटा करेंगे, कोई इक्वेशन मैं लिखता हूँ, लेट से मैंने लिखा two x plus b, bracket दे दिया और मैंने यहाँ पे डी एक्स लिख दिया। इसका क्या मतलब हुआ कि मुझे इंटीग्रेट करना है एक्स को, फिर बी क्या होगा, बी होगा कांस्टेंट, बी क्या होगा कांस्टेंट, जैसे टू कांस्टेंट है वैसे बी भी क्या होगा एक कांस्टेंट होगा। तो वो मुझे पता कैसे चला कि एक्स वेरिएबल है और बी कांस्टेंट है, तो मैंने डी एक्स को देखा आगे, तो डी एक्स से मुझे पता चला कि मुझे एक्स को इंटीग्रेट करना है, बी को भी मैं इंटीग्रेट करूँगा लेकिन उसको एज अ कांस्टेंट मान के INTEGRATION का फॉर्मूला लगाऊँगा, टू एक्स को इंटीग्रेट करूँगा एज अ वेरिएबल मान के उसको फॉर्मूला में लगाऊँगा। या मान लो मैंने आगे ऐसा लिखा टू एक्स इंटू टी और आगे मैंने डी टी लिखा, तो मैं यहाँ पे किसको कांस्टेंट मानूँगा, मेरे टू और एक्स ये जो नंबर है ये अभी कांस्टेंट हो गए, टू इंटू एक्स ये क्या होगा मेरा कांस्टेंट हो गया, और टी क्या होगा मेरा वेरिएबल हो जाएगा। तो मैं टी को एज अ वेरिएबल मान के इंटीग्रेट करूँगा, टू एक्स को वो तो खैर मल्टीप्लिकेशन में आया तो उसको INTEGRATION के हम बाहर लिखेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे कौन कांस्टेंट कौन वेरिएबल ये इंटीग्रेंट से पता चलता है, ठीक है। नाम कुछ भी दे देंगे, हाई फाई नाम, slice slice along x and whatever, ठीक है। आगे चलते हैं हम प्रैक्टिकली, हमारे पास ये चीज़ सबसे ज़रूरी है। ये तो उसके पीछे बिहाइंड द सीन क्या होता है, पिक्चर कैसे बनाई जाती है वो हमने देखा। अभी पिक्चर में क्या है, खिलाड़ी कौन है, लेट्स से कि मुझे इंटीग्रेट करना है। अभी किसको इंटीग्रेट करना है, पहला फॉर्मूला मेरे पास है, ठीक है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, मतलब पीछे हमें कुछ रट्टा मारने का है। तो ए डी एक्स, इसको मुझे इंटीग्रेट करना है, ठीक है। तो ये डी एक्स है यहाँ पे, और यहाँ पे ये क्या है, ए है, मतलब ए क्या होगा, कांस्टेंट हो जाएगा। कोई एग्जांपल लेते हैं, ए से कुछ समझ समझता नहीं है इतना, हम लेते हैं कोई hundred, hundred into D x, यहाँ पे हंड्रेड क्या है, कांस्टेंट है, राइट। INTEGRATION का मतलब इसकी पावर बढ़ाओ, हंड्रेड की पावर क्या है, जीरो, तो इसकी पावर बढ़ाएंगे तो एक्स दे देंगे ना इसके, हंड्रेड की पावर जीरो मतलब इसके अंदर एक्स है, उसकी पावर कितनी है, जीरो। अभी मुझको इसको इंटीग्रेट करना है तो इसका INTEGRATION का आंसर आएगा, हम लिखेंगे is equals to hundred into x, hundred into x, ठीक है। ये हो गया INTEGRATION। हम प्लस सी करते हैं, प्लस सी के बारे में आगे चल के बताऊंगा, लिखते हैं साथ में, बस तुम भी मेरे साथ लिखते चलो, ठीक है। इंटीग्रेट होने के बाद आगे क्या करना है, प्लस सी प्लस सी करना है, फ्री गिफ्ट आता है ऐसा समझ लो थोड़ी देर के लिए। इंटीग्रेट होने के बाद ये वाला साइन भी नहीं देना है ना, डी एक्स लिखना है आगे, ऐसा भी नहीं करना कि इसको भी INTEGRATION का साइन दे दे और आगे डी एक्स लिख दे, नहीं। इसका मतलब है तुम और एक बार इंटीग्रेट करना चाहते हो, नहीं चाहते, इंटीग्रेट हो चुका हंड्रेड का, कितना आया hundred into x plus c, ये गिफ्ट आया है, बाद में बताऊंगा क्या क्यों आता है, कांस्टेंट ऑफ INTEGRATION इसे कहते हैं। डी एक्स भी नहीं लिखना, INTEGRATION का साइन भी नहीं देना, ठीक है। अगर मैं लिखता हूँ थ्री पॉइंट वन फोर या पाई डी एक्स, इसका INTEGRATION क्या आएगा, तो इसका INTEGRATION आएगा पाई नंबर है, कांस्टेंट है, तो हम लिखेंगे इसको pi into x plus c. अगर मैं कहूँ कि डी एक्स ही क्यों, कोई डी टी ले लो ना सर, मैं लिखूंगा हंड्रेड इंटू डी जेड लिख दो भाई, तो इसका INTEGRATION क्या आएगा, hundred into Z plus c, ठीक है। जो इंटीग्रेंट है उसी का ही वेरिएबल दे देना है। यहाँ पे मैंने डी एक्स लिया था तो एक्स लिखा, यहाँ पे डी एक्स था तो एक्स लिखा। अगर हंड्रेड इंटू डी टी होता तो इसका INTEGRATION हंड्रेड टी लिखते हम और प्लस सी कर देते, ठीक है। चलो ये तो कांस्टेंट की होगी। अभी साथ ही साथ हम देख लेते हैं कि डिफरेंशिएशन में हमने हंड्रेड का डिफरेंशिएशन क्या लिखा था, हंड्रेड का डिफरेंशिएशन क्या लिखा था, कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन होता था जीरो, तो हमने हंड्रेड का डिफरेंशिएशन लिखा था d by d x of hundred, हमने आंसर लिखा था जीरो, ठीक है। मतलब इसकी पावर हम कम कर रहे थे, उसका मतलब है ये इसको डिफरेंशिएट कर रहे थे, और डिफरेंशिएशन कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, डी बाय डी एक्स से, ठीक है। और हंड्रेड का डिफरेंशिएशन क्या आया था, जीरो। उसका विपरीत हंड्रेड का INTEGRATION क्या आया, लिखा हमने कैसे, ऐसे सांप लगा दिया, फुस फुस फुस, आगे डी एक्स लगा दिया, तो hundred into x plus c, इसका ये INTEGRATION है, ठीक है। क्योंकि दोनों साथ ही साथ हमें पता होनी चाहिए ना, क्योंकि दोनों का इस्तेमाल हम करते हैं फिजिक्स में, ठीक है। तो साथ साथ में इसका डिफ्रेंशिएशन क्या था वो भी थोड़ा रिकॉल करते जाएँगे ताकि पैरेलली हमारा कन्फ्यूजन कम हो और दोनों की अंडरस्टैंडिंग अच्छी तरीके से बढ़ जाए। चलिए आगे चलते हैं। वेरिएबल मतलब कोई भी अगर एक्स डी एक्स है, इसका INTEGRATION क्या होगा, यहाँ पे क्या लिखा है, x square by two plus c. X square के INTEGRATION को क्या लिखा हमने, एक्स क्यूब बाई थ्री। वैसे ही देखो एक्स रेस टू फोर का INTEGRATION अगर मैं करूँगा, फॉर्मूला बताऊँगा मैं, पहले इसे सुन लो। X raise to four d x का INTEGRATION क्या आएगा, एक पावर बढ़ा देनी है, बढ़ा दो भाई, x to the power five कर दो और डिवाइडेड बाय वो फाइव लिख दो और प्लस सी लिख दो, काम खत्म। डिफ्रेंशिएशन में हम पावर इधर लिखते थे, x to the power five का डिफ्रेंशिएशन करो तो तुमने five x to the power four ऐसे लिखा था। मैंने कहा नहीं नहीं, नहीं मुझे इंटीग्रेट करना है, ये तो डिफ्रेंशिएशन हो गया, मुझे इंटीग्रेट करना है, इंटीग्रेट करके बताओ, x to the power five को इंटीग्रेट करके बताओ। तो मैंने क्या लिखा, फाइव की पावर बढ़ा नहीं, INTEGRATION मतलब एक पावर बढ़ानी है, फाइव टू फाइव की पावर बढ़ाएँगे, एक से बढ़ाना है, फाइव प्लस वन सिक्स, और डिवीजन में सिक्स लिखना है। यहाँ पे ये फाइव इधर लिखते थे, यहाँ पे पावर बढ़ा के उसकी एक पावर में जो नंबर है वो डिवीजन में लिखेंगे, ठीक है। तो उसका जनरलाइज फॉर्मूला होता है, लिखा भी होगा मैंने नीचे फॉर्मूला, नहीं लिखा तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। Generalise x to the power n d x ऐसा INTEGRATION है तो उसका INTEGRATION आता है x to the power n plus one divided by n plus one plus c. Example यही देख लो, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, इसकी पावर टू है मतलब एन टू है, टू प्लस वन करना है तो थ्री हो जाएगा और divided by n plus one that is two plus one that is three हो गया, ठीक है। ये जनरलाइज अल्जेब्रिक इक्वेशन को हम ऐसे इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। ओके, तो एक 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 टर्म मैंने आगे क्वेश्चन वाइज लिया है, यहाँ पे हम यहाँ पे इसे सॉल्व करते हैं, ज़्यादा यहाँ पे पढ़ने से कंफ्यूजन बढ़ेगा, हम स्टेप बाय स्टेप इसको यहाँ डील करते हैं, ठीक है। मैं इसे मिटा नहीं पाऊँगा क्योंकि मेरे पास ये पीडीएफ फॉर्म है, नहीं तो मैं इसको रफ करके यहाँ पे तुम्हें एक्सप्लेन कर देता था, ठीक है। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या हो गया, जो लिखा है मैं वही से एक्सप्लेन करूँगा, वो भी अच्छी रही बात रहेगी। X to the power n d x, इसका INTEGRATION, ये जनरलाइज फॉर्मूला होगा अल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस के लिए। क्या लिखना है, n to the power one divided by n plus one plus c, ठीक है। Example x to the power four देखो यहाँ पे फटाफट फटाफट एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। फोर है, four plus one divided by four plus one करेंगे, x to the power four plus one divided by four plus one plus c, ठीक है। कितना आया फिर, x to the power five plus x to the power five upon five plus c, ठीक है। तो x to the power four का INTEGRATION क्या है, x to the power five divided by five plus c. और एक ये वाला रेसिप्रोकल में ऐसा आता है तो वन अपॉन एक्स क्यूब है, इसको क्या करना, सबसे पहले न्यूमरेटर में लेके आओ, बस एक ही स्टेप करनी है, x to the power three को न्यूमरेटर में लेके आओ, लेके आए, अभी इंटीग्रेट करो, अभी इंटीग्रेट नहीं किया मैंने, बस इसको रीअरेंज किया, डिवीजन में माइनस थ्री थी तो ऊपर डिवीजन में प्लस थ्री, ऊपर माइनस थ्री लेके आए पावर। खैर अभी इसको इंटीग्रेट करते हैं, x to the power minus three है, minus three plus one, rule से हटना नहीं है, एन प्लस वन है, एन कुछ भी रहो, पॉजिटिव रहे या निगेटिव रहे, एन प्लस वन करना है हमें, ठीक है। So minus three plus one, minus three plus one divided by minus three plus one और प्लस सी, ठीक है।
वो कितना आया, minus three plus one minus two. तुम कहोगे सर माइनस थ्री से माइनस टू हो गई ना, पावर कम हो गई। निगेटिव में नंबर कम होना मतलब पावर बढ़ना, निगेटिव में नंबर छोटा मतलब नंबर बड़ा होता है। मुझे बता माइनस थ्री बड़ा या माइनस वन बड़ा, तो तुम कहोगे माइनस वन बड़ा, निगेटिव में छोटा नंबर बड़ा होता है, ठीक है। तो इसलिए x to the power minus two आ गई divided by two plus c. और कोई एक एग्जाम्पल यहाँ पे कर लेते हैं, आ, कौन सा उठाएँ, रूट वाला कोई एग्जाम्पल लेते हैं, चलो ये वो लास्ट वाला एग्जाम्पल कर लेते हैं, ठीक है, या ये जी वाला एग्जाम्पल कर लेते हैं। जी में क्या है, फोर्थ रूट ऑफ एक्स, तो इसको पहले लिख लो x to the power one by four. Fourth root of x का मतलब क्या होगा, x to the power one by four. अब इसको इंटीग्रेट करो ना, तो इंटीग्रेट करने के लिए पहले बताना पड़ेगा ना कि तुम इंटीग्रेट कर रहे हो, तो पहले से सिंबल दे दो x to the power one by four. किसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करोगे, एक्स के रिस्पेक्ट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि उसको मुझे वेरिएबल रखना है, ठीक है। इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, x to the power one by four plus one divided by one by four plus one plus c, हो गया इसका INTEGRATION। ये पावर का क्या है, one by four plus one क्या हो गई है, four plus one that is x to the power five by four divided by five by four plus c. अब ये फोर ऊपर जाएगा तो ये दिखेगा कैसे, four x to the power five divided by four divided by five plus c, यह हमारा आंसर हो गया इसका, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको हमने देखा। और कौन सा करना चाहोगे, कौन सा कौन सा करें, ये वाला कर लेते हैं, जे वाला, one upon x to the power point three. तो डिनोमिनेटर में इसको पहले न्यूमरेटर में लेके आओ। देखो INTEGRATION ये काफ़ी वास्ट टॉपिक है, उसके अंदर बहुत सारे फॉर्मूलेज आते हैं, बहुत सारे मेथड्स आते हैं, लेकिन फिजिक्स के लिए जितना ज़रूरी है, जितने बेसिक चीज़ें, जितने बेसिक टूल ज़रूरी है, मैं उतना ही सिखाऊँगा बस। वैसे देखा जाएगा तो मैथ्स में जे डबल ई या इवन बोर्ड में भी तुम देखोगे इट्स अ बिग टॉपिक, ठीक है। तो जितना ज़रूरी है उतना ही हम पढ़ रहे हैं, जहाँ पे हम डेरिवेशन करते हैं या न्यूमेरिकल जहाँ पे फिजिक्स का कनेक्शन आता है INTEGRATION में भी या डिफरेंशिएशन में, मैं उतना ही पढ़ा रहा हूँ बस, ठीक है। देखा जाएगा तो ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है, एक एक महीने के टॉपिक है ये सभी। So x to the power क्या कर रहे थे, one upon x to the power point three, इसको पहले न्यूमरेटर में लेके आएँगे तो माइनस जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा ये। अब इसको इंटीग्रेट करते हैं तो INTEGRATION सजा धजा के इसको लिख दिया हमने। तो इसको इंटीग्रेट करेंगे तो x to the power minus point three plus one divided by minus point three plus one, कितना आएगा रे, minus point three plus one कितना आता है ये, ये आएगा x to the power point ninety seven divided by point ninety seven, ये इसका INTEGRATION हो गया प्लस सी, ठीक है। तो इस प्रकार ये बहुत सारे अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को हम ऐसे ही डील करते हैं by simply using this formula. Where is that formula, ये रहा, ये फॉर्मूला यूज करके और आगे प्लस सी लिखते हैं। अभी दूसरा देखते हैं type two, trigonometry and exponential function. मतलब अभी ऐसा दिया है cos five x sine two x sine one by two x cos x by two one by x is two power two x day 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 day, कैसे करेंगे? तो फॉर्मूला याद होना चाहिए। क्या फॉर्मूला है? अगर कभी कॉस का पूछ लिया हमने INTEGRATION तो कॉस का फॉर्मूला होता है ये वाला, साइन का कुछ INTEGRATION पूछ लिया तो साइन का ये फॉर्मूला होता है। E to the power x का INTEGRATION कभी पूछ लिया तो फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए। वन बाय एक्स ये स्पेशल केस होती है, वन बाय एक्स का INTEGRATION होता है लॉग एक्स, तो डिस्कस इसको भी मैं करूँगा।
तो पहले इसको इंटीग्रेट करते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक एग्जांपल लिया था बी, इसको इंटीग्रेट करना है साइन टू एक्स को। <clears throat> तो sine a x, a is a constant, तो इसका INTEGRATION आता है, साइन का INTEGRATION आता है minus cos a x upon a. अगर मैं पूछूँगा साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या आता है तो वो क्लिक होना चाहिए माइंड में, तो दोनों वेज में माइंड एक्टिव होना चाहिए। साइन ए एक्स का INTEGRATION क्या आएगा भाई, डिफ्रेंशिएशन साइन ए एक्स का, पहले चलो साइन एक्स का ही कर लेते हैं, ए को मारो गोली, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन मुझे जानना है, तो वो क्या आता था कॉस एक्स, ठीक है। और यहाँ पे INTEGRATION पूछ लिया तो वो क्या आ गया माइनस कॉस एक्स, ठीक है। ए क्या है, कांस्टेंट है, तो इसको हमने तो लिखा minus cos a x divided by a, ठीक है। अगर ए यहाँ पे वन होता, मतलब सिंपली साइन एक्स लिखा होता, तो हम क्या लिखते हैं माइनस कॉस एक्स, और नीचे ए लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। तो एग्जाम्पल से इसको और क्लैरिटी में लाते हैं। हमने लिखा INTEGRATION of sine two x d x, तो इसको लिखेंगे साइन का क्या आता है minus cos, so minus cos आगे टू एक्स है तो टू एक्स लिख दिया, और डिवीजन में कुछ लिखना होता है, क्या लिखना होता है एक्स का कोएफिशिएंट, क्या है एक्स का कोएफिशिएंट टू, सो डिवीजन में टू लिख दिया, और आगे प्लस सी, वो तो फ्री गिफ्ट हमें लिखना है, that is called as constant of proportionality. और ये इनडेफिनेट INTEGRATION में हम ऐसा लिखते हैं क्योंकि हमें पता नहीं होता कि कहाँ से कहाँ तक हमें चीज़ों को ऐड करना है। देखो सुनो, सी के बारे में इंफॉर्मेशन मैंने कुछ बोली अभी कि इसको कहते हैं कांस्टेंट ऑफ INTEGRATION, और वो क्या बताता है, that is इस INTEGRATION के टाइप को कहते हैं हम इनडेफिनेट INTEGRATION. क्या चीज़ है सर ये INTEGRATION का मतलब क्या होता था, चीज़ों को ऐड करना, कहाँ से कहाँ तक ऐड करोगे वो भी बताना पड़ेगा ना। मैंने कुछ लिमिट लिखी क्या यहाँ पे डिनोमिनेटर में और न्यू मतलब लोअर में और इस INTEGRATION के अपर में कुछ लिखा नहीं मैंने, मतलब मुझे डेफिनेटली पता नहीं है कि मैं इसको, इस चीज़ को मैं कहाँ से कहाँ तक ऐड करूँ, तो इसको पता नहीं होता तो हम कहते हैं कि इसको आगे कांस्टेंट लगा दो ना तुम, जिसका नाम होता है कांस्टेंट ऑफ INTEGRATION, ठीक है। आगे हम देखेंगे डेफिनेट INTEGRATION जिसके अंदर हम लिमिट लगा देंगे कि नीचे कुछ लिखा होगा वन और ऊपर टू लिखा होगा, तो उसको इंटीग्रेट करने के बाद हम कैसे उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। खैर back to the topic, cos a x d x, cos five x का INTEGRATION करके देखते हैं यहाँ पे, cos five x d x, इसका INTEGRATION क्या होगा। तो हमने देखा कि कॉस का INTEGRATION होता है साइन, माइनस नहीं लिखना, माइनस प्लस में ध्यान देना, INTEGRATION और डिफरेंशिएशन में यही गड़बड़ हो जाती है, और ऑप्शन में पक्का वो होता है माइनस प्लस साइन, फिर हम वही सोचते बैठते दो मिनट, अरे माइनस था, नहीं नहीं नहीं, अरे प्लस था, नहीं नहीं वो तो डिफरेंशिएशन का, नहीं नहीं वो INTEGRATION का था, गए चार मार्क्स, चार नहीं पाँच मार्क्स, एक तो गलत हुआ और ऊपर से चार मार्क्स वो भी चले गए। सो कॉस का करो INTEGRATION, वो आ जाएगा sine five x upon five plus c, ठीक है। तो ये हो गया। चलो तो साइन कॉस के वैसे करना, सी वाला भी एक करके दिखाता हूँ भाई, c sine one by two x, इसको कैसे इंटीग्रेट करोगे, तो integration of sine one by two x d x ऐसा लिखा। साइन का INTEGRATION, साइन का होता है minus cos, minus cos one by two x upon x का कोएफिशिएंट क्या है वन बाई टू, तो लिखो यहाँ पे one by two plus c. अभी टू को और ये वन बाई टू को कट कर दो, ऐसा करते हैं ना हम, इस टू को और इस टू को कट कर सकते हैं क्या, इसको और इसको नहीं कर सकते जी, ऐसे कट होता नहीं है। इस टू को बाहर लिखते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा minus two cos one by two x plus c. Okay, ये बेसिक सी बात थी। फिर आगे चलते हैं, आगे क्या था हमारा, e to the power a x वाले टाइप का INTEGRATION कैसे होता है। एक्सपोनेंशियली अगर कोई फंक्शन आता है बेटा तो इसको कैसे इंटीग्रेट करोगे, तो e to the power two x d x इसका INTEGRATION क्या होगा, उसके पहले मैं इसका डिफ्रेंशिएशन जानना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने अभी जस्ट गर्मा गर्म डिफ्रेंशिएशन पढ़ा है दो तीन दिन पहले। तो e to the power two x का differentiation, differentiation e to the power two x का डिफ्रेंशिएशन नीचे लिखते हैं, INTEGRATION का साइन क्यों दे रहा हूँ मैं। So d by d x of e to the power two x इसे रिप्रेजेंट करेंगे। सो मैंने याद किया, याद किया, याद किया, e to the power two x का differentiation e to the power two x ही होता है, और इन टू इस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन करते हैं और इन टू टू लिखते हैं, या हम लिखेंगे two e to the power two x. ठीक है, ये डिफ्रेंशिएशन हो गया, मुझे करना INTEGRATION है। तो INTEGRATION के लिए मैंने यहाँ पे सी वाला देखा, e to the power a x d x इसका INTEGRATION होता है e to the power a x upon a plus c, मतलब इसको एज it is लिख देना है भाई, e to the power two x बस डिवाइडेड बाय क्या करना है, एक्स का कोएफिशिएंट क्या है टू, सो डिवाइडेड बाय टू कर दिया और प्लस सी। कोई हीरो तो नहीं ना यहाँ पे जो टू और टू को कट कर रहा है ऐसे डिनोमिनेटर में, नहीं, ये e to the power two x के टर्म में और डिनोमिनेटर में टू ये कट नहीं होता। Fine, so differentiation two e to the power two x मिला और आंसर में INTEGRATION का मुझे मिला e to the power two x upon two. ऐसा कोई रिलेशन लगाते बैठना नहीं सर, इसको ऐसा आता है मतलब इसका ऐसा नहीं, रूल के हिसाब से जाना है। ओके फाइन, और ये जे वाला करके देखते हैं हम, यहाँ पे क्या कर सकते हैं, e to the one upon e to the power x इसका इंटीग्रेट करने को बोला है, तो पहले इसको न्यूमरेटर में लेके आओ। जब कभी भी हम इंटीग्रेट किया, डिफरेंशिएशन भी हमने देखा था कि कोई चीज़ डिनोमिनेटर में होती है तो most of the time basic वाले डिफरेंशिएशन और INTEGRATION में उसको हम न्यूमरेटर में लेके आते हैं। एडवांस इसमें हम पुट समथिंग वैल्यूज को एक वेरिएबल से पुट कर देते, वो बात अलग है। ठीक, तो इसको हम लिखेंगे पहले e to the power minus x d x. ठीक है, तो e to the power minus x इसका INTEGRATION करना कोई डिफिकल्ट वाली बात है क्या, यही फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे। एज it is लिख दो भाई e to the power minus x, x का कोएफिशिएंट क्या है माइनस, मतलब माइनस वन है तो डिवाइडेड बाय भी माइनस वन लिख देंगे और प्लस सी लिख देंगे, या हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं minus e to the power minus x plus c. ये हो गया। आगे देखते हैं, कोई और एक और INTEGRATION करना चाहोगे किसका, इसका करेंगे क्या, e to the power x by three, so e to the power x by three d x इसका INTEGRATION क्या होगा, e to the power x by three upon x का क्या कोएफिशिएंट है वन बाई थ्री, सो लिखा मैंने वन बाई थ्री प्लस ये थ्री ऊपर चला जाएगा, <clears throat> three e to the power x by three plus c, ये आंसर हमें मिलेगा। हो गया। हाँ, अभी वन बाई एक्स की बात कर लेते हैं, अभी बाकी के सभी चीज़ें तुम लोग अभी कर सकते हो।
ओके, सो मुझे वन बाई एक्स का सिखाना था यहाँ पे, one by x d x. आपने कहा था कि सर कोई भी डिनोमिनेटर में टर्म हो तो उसको न्यूमरेटर में पहले लेके और फिर इंटीग्रेट करो। हम करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम आती है इस चीज़ में, पर्टिकुलर सिचुएशन में। मैंने लिखा one by x d x, sir आपने बोला था कोई भी डिनोमिनेटर में होता है उस टर्म को पहले न्यूमरेटर में लेके आओ, तुम उसको न्यूमरेटर में लेके आए, तुमने माइनस वन लिखा, x to the power minus one लिखा, फिर हमने तुम्हें बड़े शिद्दत से अब इसको तुम इंटीग्रेट करने चले, तुमने इंटीग्रेट किया n plus one upon n plus one वाला formula, minus one plus one upon minus one plus one और प्लस सी लिखा, तुमने लिखा x to the power zero divided by zero plus c, तो ये आ गया one upon zero plus c, तो आंसर मुझे इन्फिनिटी मिल रहा है ना, मतलब कुछ गलत जा रहा है, वन अपॉन ज़ीरो मिला मतलब इन्फिनिटी, कुछ गलत जा रहा है। तो उन लोगों ने सोचा, उन लोगों ने दिमाग लगाया, उन लोगों ने कहा कि नहीं इसको वन बाय एक्स को ऐसा नहीं कर सकते तुम, हमने कुछ पीछे बिहाइंड द सीन कुछ चीज़ें की है और उन्होंने हमें बताया है, हमें उसके पीछे पड़ने की ज़रूरत नहीं, हमें बस एक ही चीज़ याद रखनी है, वन बाय एक्स का INTEGRATION आता है लॉग एक्स, यही बस एक्सेप्शनल केस है। हर बार ऐसे नहीं करना है कि तुम्हें INTEGRATION दिया one upon x square d x, तुमने लिखा हाँ वन अपॉन में कुछ एक्स स्क्वायर है ना तो उसको लॉग एक्स स्क्वायर लिख के आए, गलत, वो सिर्फ वन बाय एक्स के लिए है, only for one by x answer is log x, ठीक है। सो फिर वन अपॉन एक्स स्क्वायर को कैसे करोगे सर आप इंटीग्रेट? अरे थोड़ी देर पहले तो मैंने बोला उसको न्यूमरेटर में लेके आ, x to the power minus two d x. Sir अभी कह रहे थे कि न्यूमरेटर में मत लेके, अरे वो सिर्फ वन अपॉन एक्स के लिए, उसको छोड़ के बाकी सभी को न्यूमरेटर में लेके आना है उसके पावर के साथ। तो यहाँ पे x to the power minus two आया, हाँ अभी इंटीग्रेट करो, ये सही चल रहा है अभी, फिर minus one upon minus one plus c, correct है ये। लेकिन वन बाय एक्स के लिए वैसा नहीं करना है, ये याद रखना है, इसलिए तो इसको बॉक्स करके लिखा है। One by x d x, इसका INTEGRATION क्या आएगा, लॉग एक्स। आगे चलते हैं, अब इसके अंदर कुछ बीच में प्लस साइन आया तो कैसे इंटीग्रेट करना है, दो टर्म आ गई तो इसको कैसे इंटीग्रेट करना है उसकी बात कर लेते हैं। या बीच में ऐसे सेवन आ गया मल्टीप्लिकेशन में, या माइनस फोर आ गया और x to the power seven है, इसका INTEGRATION हम कैसे करेंगे। तो पहला मैंने देखा seven x to the power four, example यहाँ पे लिखते हैं INTEGRATION करना है seven x to the power four with respect to x ही करना है, क्वेश्चन में गिवन था तो डी एक्स लिखा मैंने आगे, ठीक है। तो जैसे डिफ्रेंशिएशन में कोई टर्म कांस्टेंट टर्म मल्टीप्लिकेशन में आती थी तो उसको हम इग्नोर करते थे, वैसे इस सेवन को इग्नोर कर दो। लिखोगे कैसे, सबसे पहले कोई भी टर्म अगर मल्टीप्लिकेशन में है और वो कांस्टेंट है, in this situation seven is in multiplication and which is constant, यहाँ पे सेवन मल्टीप्लिकेशन में है और वो एक्स रेस टू फोर के साथ आया है विच इज़ अ कांस्टेंट, तो उसको पहले बाहर लिख दो, अंदर आ जाएगा x to the power four d x. अभी सिर्फ x to the power four को ही इंटीग्रेट करना है, सेवन को कुछ नहीं करना है, सेवन को हमने वैसे ही रख दिया। X to the power four का INTEGRATION आया x to the power five upon five plus c, तो ये finally x to the power seven x to the power five upon five plus c, this is the answer, ठीक है। कोई कहेगा सर आपने थोड़ी देर पहले बोला था कि सेवन अगर पावर है, कांस्टेंट टर्म है, उसको एक्स दे देते थे। एक एग्जांपल से उसे समझाता हूँ मैं जो अभी बात करने जा रहा हूँ। सिंपली यहाँ पे सेवन डी एक्स ऐसे आता है INTEGRATION, तो इसको कैसे इंटीग्रेट करते हैं हम, तो सेवन सिर्फ नंबर अकेला आया है ना कांस्टेंट में, इसके साथ कोई एक्स नहीं आया। जैसे कि यहाँ पे x to the power four आया था। सिंपली अगर कांस्टेंट टर्म ही आ जाती है उसका ही इंटीग्रेट करना है, उसके ना एडिशन में कुछ है ना मल्टीप्लिकेशन में साथ में कोई वेरिएबल है, तो हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, सेवन एक्स ऐसे लिख देंगे, सेवन इंटू एक्स उसकी पावर रेज कर दिया हमने। लेकिन ये मल्टीप्लिकेशन में आया है तो उसको कुछ नहीं करेंगे, उसको एज it is रख दिया। बी एग्जाम्पल से और क्लैरिटी देने की मेरी कोशिश रहेगी। सो, इस एग्जाम्पल में देखते हैं, इंटीग्रेट मुझे करना है minus four x to the power seven d x, तो इसको हम लिखेंगे माइनस फोर बाहर की तरफ, x to the power seven अंदर, डी एक्स पहले ऐसे लिखा क्योंकि minus four constant number multiplication में आया है तो उसको मैंने बाहर लिखा। अब इसको इंटीग्रेट करना कोई बड़ी बात नहीं, minus four x to the power eight divided by eight plus c. हाँ इसको कर दो, ये वन यहाँ पे two, so minus x to the power eight by two plus c. मेरे को सिर्फ माइनस फोर डी एक्स इसका INTEGRATION करना होता तो मैं इसको लिखता, इसका आंसर माइनस फोर एक्स आता प्लस सी। समझने की कोशिश करो, ठीक है। फिर चलते हैं आगे। हाँ अभी सी वाला देखते हैं। सी में क्या आ गया, बीच में प्लस साइन आया, this is very important and very easy also. इसको इंटीग्रेट करना है तो पहले हमने लिखा x to the power one by two plus x to the power one by three d x. ऐसा मत लिखना, ब्रैकेट दे देना क्योंकि ये डी एक्स इंटीग्रेंट दोनों के लिए हमने कॉमन लिखा है। कैसे इंटीग्रेट करोगे, बीच में प्लस साइन आया तो कुछ नहीं करना है, सेपरेटली इसको इंटीग्रेट करो, बीच में साइन प्लस दे दो और सेपरेटली इसे इंटीग्रेट करो। वो स्टेप बाय स्टेप लिखते ऐसे हैं, x to the power one by two d x plus integration, again integration का साइन दे देंगे x to the power one by three d x. ठीक है, अब इंटीग्रेट करते चलो separately. X to the power one by two का INTEGRATION क्या होगा, x to the power one by two plus one, mind calculation करो, one by two plus one it is three by two, so x to the power three by two divided by वही पावर रिपीट कर देनी है नीचे, three by two plus x to the power one by three, इसका INTEGRATION क्या होगा, पावर में वन बाई थ्री है तो one by three plus one कितना होगा, one by three plus one four by three, so x to the power four by three divided by four by three और प्लस सी कर दो, एक, एक ही कांस्टेंट दिया तो भी चलेगा। ठीक है, सो ये टू ऊपर चला जाएगा, ये थ्री ऊपर चला जाएगा, ये हमारा आंसर रहेगा। ठीक है, आगे और एक एग्जाम्पल देखते हैं। कौन सा एग्जाम्पल उठाएँ, ये ई वाला देख लेते हैं इस एग्जाम्पल को। ठीक है, लगने में थोड़ा सा डेंजर लग रहा है। तो इसको इंटीग्रेट करना है हमें root x minus one upon root x into d x, ऐसा लिखा मैंने। सेपरेटली इंटीग्रेट करेंगे, so integration of root x, root x को मैं x raise to one by two लिख सकता हूँ, डी एक्स माइनस साइन है, वन बाय रूट एक्स को क्या लिख सकते हैं, root x is nothing but x to the power one by two, उसको न्यूमरेटर में लेके आओ तो ये क्या हो जाएगा, x to the power minus one by two d x. करो इसे इंटीग्रेट, अभी क्या बाकी रहा इसमें, one by two plus one, one by two plus one, three by two, so x to the power three by two upon three by two minus sign है तो माइनस दे दो पीछे, X to the power minus one by two का INTEGRATION मुझे करना है, so minus one by two plus one कितना होगा ये, plus one by two. So this is x to the power one by two upon one by two plus c. फिर इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, ये three by two three by two गलती से भी मत कट करना भाई, ये भी कट नहीं होगा, हाँ ठीक है, उतने समझदार है सर बच्चे। इस इलेवन का INTEGRATION क्या होगा, ये लल्लू बीच में कहाँ से आ गया इन हीरोज में, so INTEGRATION of eleven d x, इसका INTEGRATION क्या होगा, इलेवन इंटू एक्स, ठीक है। सर ये कैसा होगा, जे वाला, जे वाला दिखाता हूँ कैसे होगा, ठीक है, पहले यहाँ जगह बना लूँ, इसको देखते हैं क्या है, eleven upon x to the power zero point three d x. तो डिनोमिनेटर में है, ऊपर इलेवन है, उ-, उसका कोई काम ही नहीं है, इलेवन को बाहर रख दिया और one upon zero point three उसको न्यूमरेटर में लेके आया, minus zero point three d x मैंने ऐसे लिखा। अभी क्या बड़ी बात है इसके अंदर, x to the power minus point three का INTEGRATION करना है, so x to the power minus zero point three plus one कितना होगा ये, point ninety seven divided by point ninety seven, ठीक है। पॉइंट नाइन्टी सेवन क्यों लिख रहा हूँ, पॉइंट नाइन ही आएगा ना, मैं पॉइंट नाइन ही आएगा, नाइन्टी सेवन क्यों, जीरो पॉइंट जीरो थ्री थोड़ी ना है, और प्लस सी लिख देंगे, ठीक है। सो इलेवन और ये हमारा आंसर। फिर ये इसको भी कट कर सकते हो तुम, न्यूमेरिकली नीचे कैलकुलेट करोगे आंसर लिख दोगे। और कोई एक एग्जांपल ये वाला करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं हम, के वाला, के में क्या दिया है वो देखते हैं। इसको प्रैक्टिस करना है, मैं तुम्हें एक शॉट में इसे सभी चीज़ें बता रहा हूँ, तो तुम्हें कैच करनी है और इसे एक दो बार प्रैक्टिस करनी है। जिस, जिसका INTEGRATION में कोई दिक्कत नहीं, वे-, वेल एंड गुड, जिसको दिक्कत है मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस प्रकार से करना होता है, और तुम्हें इसके बाद धीरे धीरे इसको एक एक चीज़ को खुद से करके देखना है बिना देखे। तो मैं इसको के को बताता हूँ, INTEGRATION मुझे करना है two x minus two by x d x, ठीक है। सेपरेटली इंटीग्रेट करेंगे, शॉर्टकट में करूँगा मैं इसे, अभी INTEGRATION का साइन बिना दिए टाइम वेस्ट ना करें, इसको कैसे करेंगे तो मैं शॉर्टकट में करना चाहूँगा कि मैं स्टेप बाय स्टेप इसे लिखूंगा, INTEGRATION of two x minus INTEGRATION of two by x d x, तो शॉर्टकट में करेंगे अभी इस बारे से। टू एक्स का INTEGRATION क्या आता है, टू एक्स के power two by two minus two by x है तो टू को छोड़ दो और वन बाई एक्स का INTEGRATION, टू को छोड़ दो मतलब टू को ऐसे लिखेंगे one by x d x, इसका करना पड़ेगा ना भाई INTEGRATION, टू तो कांस्टेंट है, मल्टीप्लिकेशन में आया है, वन बाई एक्स, एक्स को ऊपर मत लेके आओ, वन बाई एक्स का INTEGRATION क्या होता है, लॉग एक्स होता है, so two log x plus c, ये इसका आंसर रहा, ये टू टू कट हो जाएगा, yes, so x square minus two log x plus c is the answer of this INTEGRATION, ठीक है। बाकी के इजी है, सभी प्रकार के मैंने बता दिए यहाँ पे, ठीक है। इसे इंटीग्रेट करो, अभी हो गया, सभी टाइप्स हमने देख लिए, बस इसके अंदर बस मुझे तुम्हें लोगों को पढ़ाना है कि अगर ये और ये कॉम्बिनेशन में आता है और बीच में प्लस साइन है तो क्या करना है, ठीक है। प्लस और माइनस का ही देखेंगे, यहाँ पे you into we multiplication दो डिफरेंट फंक्शन साथ में आते हैं, उसका ज़रूरत नहीं है हमें, वो ज़्यादातर मिलेगा नहीं कहीं पूरे फिजिक्स के अंदर, ठीक है। मतलब मैं इसकी बात कर रहा हूँ कि three x into cos four x, इसका इंटीग्रेट कैसे करोगे, यहाँ पे दो अल्जेब्रिक, एक मैथमेटिकल फंक्शन, अलजेब्रिक फंक्शन और यहाँ पे एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कैसे आए, मल्टीप्लिकेशन में आए हैं। तो इसका INTEGRATION होता है, लेकिन हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। फिजिक्स के अंदर कभी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी नहीं कि दो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में आए और हमें उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। हाँ, प्योरली मैथ्स के अंदर वो उसे पढ़ोगे तुम, इसको you into we rule से करोगे, integration of u v dash minus, बहुत सारा बड़ा फॉर्मूला उसका होता है, वो यहाँ करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन डिफ्रेंशिएशन उसका हमने देखा था कि three x, three x into cos four x का अगर मुझे डिफ्रेंशिएट करना है तो हमने देखा कि you into we rule लगा के हमने क्या था कि यू को एज इट इज़ रखो, वी का INTEGRATION करो minus sine four x into four plus cos four x को एज इट इज़ रखो इंटू थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएशन करो, वो थ्री आता था। INTEGRATION में वो हम स्किप कर रहे हैं, उसकी ज़रूरत नहीं, लेकिन डिफ्रेंशिएशन उसका हमने देखा था, लेकिन उसकी बात ही नहीं चल रही यहाँ पे, बीच में प्लस साइन उसकी बात चल रही थी। So back to this topic, three x plus cos four x को इंटीग्रेट कैसे करोगे? थ्री एक्स को अपना अपना इंटीग्रेट करो, कॉस फोर एक्स को अपना अपना इंटीग्रेट करो, अपने अपने हिसाब से फॉर्मूला लगा के, अपने अपने हिसाब से नहीं, जो हमें गिवन हिसाब से दिए है वो। थ्री एक्स का INTEGRATION क्या होगा, अभी शॉर्टकटली करेंगे हम, पूरा साइन वाइन वो सजा धजा के बिना लिखे हम इसे सॉल्व करेंगे। सो थ्री एक्स का INTEGRATION क्या आएगा, three x square by two plus cos four x का INTEGRATION क्या आता है। सो कॉस का हमने देखा कि कॉस का क्या आता है, कॉस का क्या आता है, साइन आता है, माइनस साइन नहीं आता। तो कॉस का INTEGRATION आता है साइन, सो हमने लिखा साइन फोर एक्स और डिवीजन में फोर लिखना होता है, प्लस सी हो गया, ठीक है। एफ वाला करके देखते हैं, ये वाला क्या दिया है बाबू यहाँ पे, three sine two x plus two sine three x. Three को एज इट इज लिखो क्योंकि वो मल्टीप्लीकेशन में आया है ना। साइन टू एक्स का integration minus cos two x divided by two, बीच में साइन प्लस है दे दिया प्लस साइन, टू मल्टीप्लीकेशन में एज इट इज रख दो। साइन थ्री एक्स का integration minus cos three x divided by x का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पे थ्री, सो डिवीजन में थ्री लिख दिया और आगे प्लस सी लिख दिया। ओके, चलो और कौन सा है ये जी, अरे जी वाले को क्या तकलीफ है भाई, one by k log x, one by k constant है, कांस्टेंट डिनोमिनेटर में आए या कांस्टेंट न्यूमरेटर में आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। One by k is a constant as it is लिख दो, उसको कुछ करना नहीं है। न्यूमरेटर में क्यों लिखना चाहते हो उसको, मल्टीप्लिकेशन में आए, वन बाय एक्स की तरफ फोकस रहेगा, वन बाय एक्स का INTEGRATION लॉग एक्स होता है, ठीक है। इसको कैसे करोगे एच वाले को, एच वाला बहुत बेहतरीन सवाल है, छोटे छोटे मिसअंडरस्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग में कन्वर्ट कर देगा। माइनस वन का INTEGRATION होगा माइनस वन इंटू एक्स, क्योंकि कांस्टेंट नंबर का INTEGRATION में हम एक पावर बढ़ा देते हैं। बीच में माइनस साइन है तो माइनस साइन दे दिया। फोर बाय एक्स, तुम्हें फोर अलग और वन बाय एक्स अलग यहाँ से दिखना चाहिए।
माइंड में ऐसे दिखना चाहिए four into one by x, ठीक है, four, four by x is nothing but four into one by x. तो यहाँ पे लिख दिया हमने फोर, वन बाय एक्स का integration log x, so four into log x, so minus x minus four log x. नीचे आंसर क्या आता है वो कुछ सिस्टमेटिक स्टैंडर्ड अच्छा दिखने वाला हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये आया आया आंसर, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए एकदम सिस्टमेटिक कुछ नंबर ही आना चाहिए थ्री फोर। नंबर कब आएगा, जब हम एक्स की वैल्यूज रखेंगे, जब डेफिनेट INTEGRATION हम देखेंगे, ठीक है। और कोई करना चाहोगे? ये वाला सबसे ईजी है आई में, तो इसका ओरली बता दो, एक्स प्लस एक्स का क्या आएगा, x square by two plus x square का क्या आएगा, एक्स क्यूब बाई थ्री, ये इसका INTEGRATION हो गया, और प्लस सी लिखेंगे आगे, ठीक है। क्या है आगे, यहाँ पे क्या है, ब्रैकेट दिए, ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे यार, कोई नंबर मैं यहाँ से उठा लेता हूँ, हम्म, ये एच वाला किया, ये वाला, ठीक है। इतना कॉम्प्लिकेट नहीं आएगा, लेकिन कभी आया तो इसको हमने क्या किया, ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसके रूट्स फाइंड आउट किए टू और वन, तो उसको लिखा हमने x plus one x plus two और डिवाइडेड बाय क्या था एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू और एक्स प्लस टू कट हो गया, बचा क्या सिर्फ एक्स प्लस वन। अभी एक्स प्लस वन का अभी इंटीग्रेट करते हैं, अभी तो सिंप्लीफिकेशन किया, वो आया एक्स प्लस वन। कर लो भाई इंटीग्रेट सेपरेटली, एक्स का और वन का सेपरेटली किया, एक्स का integration x square by two, one का INTEGRATION एक्स। चाहो तो सेपरेटली कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इसका सी वन और इसका सी टू दे सकते हो, या इसका कंबाइनली प्लस सी लिखा तो भी चलता है, ठीक है। <clears throat> कुछ नहीं, इसको ब्रैकेट मल्टीप्लाई कर देंगे, फर्स्ट वाला करके दिखाता हूँ। चलो ये क्या आ जाएगा, six x square plus six x, इसका INTEGRATION का क्या बड़ी बात है भाई, six x cube by three plus six x square by two, बड़ी बात तुम्हें नहीं लगनी चाहिए ये, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ। हाँ थ्री हो जाएगा, नीचे कट, ऊपर हो जाएगा two, so two x cube plus six x, हाँ ये भी यहाँ पे थ्री हो जाएगा, three x square. Okay fine, इतना ही है। हम अभी ट्वेल्व थर्टी को मिलेंगे, ट्वेल्व थर्टी को भी हम, अ, रिवाइज ही करेंगे क्योंकि हमारा इलास्टिसिटी टॉपिक खत्म हो गया है और कल उसके ऊपर हमारी एग्ज़ाम भी है।